हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज कुमार, आपका भाई आपका दोस्त, फिर से हाजिर हूँ आपके सामने लूप की एक और नई सीरीज लेकर के, एक और नया कंसेप्ट लेकर के। जैसा कि प्रीवियस कई वीडियोस में हम लगातार loops की बात कर रहे हैं, basic loops को हमने समझ लिया, while loops को हमने समझ लिया, for loop जो मेरा सबसे ज़्यादा कोडिंग में यूज़ होता है वो भी मैंने समझ लिया, exit, exit when, continue and continue when, कब मैं अपने basic loop के साथ लिखता हूँ वो भी मैंने ईजिली समझ लिया। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं बता दूं कि लास्ट वीडियो का एक और कंसेप्ट जो आपको यहाँ जानना चाहिए, जो मुझसे स्किप हो गया था, वो आपको यहाँ जानना चाहिए। अगर मैं आपसे बोल दूं, ये देखिए छोटा सा कोड है दोस्तों, इसको ध्यान से देखिए। डिक्लेयर सेक्शन के अंदर मैंने आई नाम का एक वेरिएबल लिया है जिसको वैल्यू मैंने 5 असाइन की है डिक्लेयर सेक्शन के अंदर। साथ में बिगिन के अंदर एक for loop भी स्टार्ट किया है जिसमें कीवर्ड भी मैंने आई ही यूज़ कर लिया है, जिसमें मैं बोल रहा हूँ कि लूप चले 1 से लेके 3 तक और वैल्यूज़ कुछ ये वाली प्रिंट कर दे, ठीक है, कि लूप कितने नंबर ऑफ टाइम चल रहा है वो मेरे यहाँ प्रिंट होता चला जाए। उसके बाद लूप के बाहर, इस लूप के जस्ट बाहर फिर से मैं आई की वैल्यू को प्रिंट करा रहा हूँ। तो दोस्तों कौन सी वैल्यू कहाँ प्रिंट होगी, किस वाली वैल्यू का स्कोप कहाँ तक है, कहाँ तक आई किस तरीके से एक्सेस हो रहा है, ये आपको जानना चाहिए, समझना चाहिए। इससे आपको ये भी पता लगेगा कि कौन से वाले आई का स्कोप कहाँ तक वैलिड था और कहाँ तक नहीं था। ये वाला जो आई है दोस्तों ये डिक्लेयर सेक्शन में है और इसका स्कोप इस बिगिन से लेकर के इस एंड के बीच में पूरी तरह से एक्टिव है। बट मैंने यहाँ पर भी आई यूज़ कर लिया है, तो ये वाला आई जो है दोस्तों ये केवल और केवल इस लूप के अंदर ही वैलिड है। अगर मैं किसी इस लूप से बाहर कहीं भी आई का यूज़ करूंगा तो बाय डिफ़ॉल्ट मेरा ये वाला ही एक्सेस होगा। हमने डिस्कस तो कर लिया, कोड को चला के देखते हैं क्या वैल्यू प्रिंट होती है, कहाँ पर प्रिंट होती है। देखिए दोस्तों ये वाले आई का स्कोप केवल और केवल इस वाली स्टेटमेंट के अलावा कहीं भी नहीं है। जब तक लूप चला है तब तक ये वैल्यू यहाँ पर इजीली 1 2 3 3 बार, क्योंकि 1 से 3 तक का लूप था तो 3 बार ये वैल्यू प्रिंट हुई। अब 5 वैल्यू तो मैंने कहीं पे की भी नहीं है, 5 वैल्यू मैंने आउटर इस वाले आई को असाइन की थी। तो अगर मैं आई को इस लूप के अलावा कहीं और एक्सेस करूंगा तो बाय डिफॉल्ट दोस्तों मेरा ये वाला आई ही स्कोप में आएगा।
सो दोस्तों ये तो छोटा सा एग्जाम्पल था जो मुझे लगा आपको जानना चाहिए, जिसमें आई के स्कोप की बात हमने की। आज के वीडियो के अंदर दोस्तों हम देखने वाले हैं cursor loops को। बेसिकली cursor को हम पूरा फुल फ्लेज्ड अलग वीडियो में कंसीडर करेंगे, बट क्योंकि loops की बात कर रहे हैं तो लॉजिक आपको यहाँ पर क्लियर होना चाहिए। दोस्तों जब कभी हम for loop देते हैं तो for loop में ये चीज़ जरूर बताते हैं कि लूप मेरा कहाँ से कहाँ तक चलेगा। जब मैं लूप के साथ cursor को यूज़ करता हूँ तो दोस्तों जो मैंने यहाँ पर 1 से 3 दिया, यहाँ पर पास हो जाता है मेरा cursor. किस तरीके से, एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये एक छोटी सी टेबल है, इसका सेलेक्ट मैं आपको चला के दिखाता हूँ। इसमें टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स 15 हैं और इस 15 रिकॉर्ड के बेसिस पे मैंने एक cursor क्रिएट किया है। cursor पे बिल्कुल अभी फोकस नहीं करना है, आपको फोकस करना है दोस्तों लूप पर। cursor पे जब हम जाएंगे तो इन डिटेल इन डेप्थ में आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, क्या cursor होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, कहाँ यूज़ करने चाहिए, कहाँ नहीं करने चाहिए, किस तरीके के इनके एट्रीब्यूट्स होते हैं, क्या उनके मीनिंग्स होते हैं, कैसे कर्सर्स को खोलते हैं, कैसे बंद करते हैं, सब बात करेंगे। लेकिन आज के वीडियो में आपको फोकस करना है cursor के लूप पे। तो cursor के लूप को सबसे पहले तो देखते हैं इसका सिंटैक्स। देखिए ये मैंने 5-6 लाइन का एक कोड लिखा है डिक्लेयर सेक्शन से एंड तक, तो मतलब ये अनोनिमस ब्लॉक हो गया। अनोनिमस ब्लॉक के अंदर सिंपल cursor को डिफाइन करने का तरीका ये है, और ये मैंने अपने cursor को किस टेबल के बेस पे या किस क्वेरी के बेस पे डिफाइन किया है वो मैं देता हूँ नीचे। ज़रूरी नहीं है मैं स्टार यूज़ करूँ, ज़रूरी नहीं है कि जो भी चीज़ मैं यहाँ सेलेक्ट में दूंगा उन्हीं का स्कोप यहाँ पर नीचे एक्टिव रहेगा। अगर मैं एक कॉलम लेता हूँ इस पूरी टेबल में से तो केवल उसका स्कोप ही यहाँ पर आएगा cursor के अंदर। अगर मैं पूरी टेबल का स्टार यूज़ करता हूँ तो मतलब सारे कॉलम्स जितने भी e name, employee number, job, salary, hire date, commission जो भी है उन सब का स्कोप नीचे cursor में एक्टिव रहेगा। अब बात करते हैं कि cursor तो मैंने डिफाइन कर दिया, cursor को कैसे लूप के साथ यूज़ करूँगा। दोस्तों बिगिन सेक्शन मैंने स्टार्ट किया, बिगिन के अंदर आता हूँ, सबसे पहले लिखता हूँ for. जैसे for loop का सिंटेक्स है, for के बाद देता हूँ एक अपना वेरिएबल जिसके बेसिस पे इंक्रीमेंट होगी इंटरनली मेरी वैल्यू, और चलेगी कहाँ तक। जैसा कि for के अंदर हम यहाँ रेंज देते थे, बट यहाँ पर रेंज नहीं देते, यहाँ पर देते हैं अपने इस वाले cursor का नाम कि मेरा चले वहां तक जहां तक है C1 cursor. C1 cursor automatically यहाँ पर इस क्वेरी का सेलेक्ट चलाता है और एक रेंज डिफाइन कर लेता है कि टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड मेरे 15 है, तो ये ऑटोमेटिकली 1 से लेके 15 तक ऑटोमेटिकली डिफाइन हो जाता है। तो cursor loops को देने का ये एक तरीका है दोस्तों। इसके बाद सिंपली यहाँ पे DBMS output मैंने लिखा है और अपनी वैल्यूज को सिंपल यहाँ पे प्रिंट करना स्टार्ट किया है। एक बार चला के देखते हैं इसको। ये मैंने चला दिया है, देखते हैं दोस्तों कि क्या आउटपुट यहाँ पर आता है।
ये देखिए दोस्तों, क्योंकि स्टार यूज किया था तो टेबल के सारे कॉलम्स का स्कोप था, बट मैंने केवल और केवल I dot I और उसके बाद डॉट करके मैंने एम्प्लॉय नेम को एक्सेस किया। आप नीचे देखेंगे सारे के सारे एम्प्लॉयज़ का जो नाम है वो यहाँ पर सिंपली प्रिंट हो गया। बात करते हैं कर्सर से रिलेटेड ही दूसरे एग्जाम्पल की। हालांकि यहाँ कर्सर पे फोकस नहीं कर रहे हैं, बट फिर भी एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए दोस्तों, ऊपर हमने कर्सर के लूप को लिखने का एक तरीका देखा, नीचे लूप को लिखने का एक और तरीका देखते हैं। देखिए दोस्तों, सिंपल एक कर्सर लिखा, एक टेबल के बेस पे लिखा, एक वेरिएबल लिखा। ऊपर देखिए कोई वेरिएबल नहीं था, वैल्यूज़ को प्रिंट कराने में किसी वेरिएबल की नेसेसिटी नहीं पड़ी, किसी वेरिएबल की ज़रूरत नहीं पड़ी। बट यहाँ पर देखिए क्योंकि लिखने का तरीका थोड़ा अलग है तो यहाँ पर मुझे वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले मैंने अपना एक कर्सर ओपन किया। कौन सा कर्सर? C1 cursor. ये कर्सर जो है इसको मैंने यहाँ ओपन किया। ओपन करने के बाद मैंने बोला लूप चले, एंड भी हो जाए, कब तक चले? Exit when C1% not found, मतलब तब तक चले जब तक इसकी वैल्यू इसको मिलती रहे। जब वैल्यू ना मिले तभी की तभी मेरा ये लूप से एग्जिट कर जाए। सिंपली दोस्तों ये वाला सिंटेक्स मैंने लिखा है और इसको अगर मैं चलाता हूं तो देखिए इससे भी सेम टू सेम वही वैल्यूज प्रिंट होंगी जो मैंने अभी आपको दिखाई दी। क्यों? बस लिखने का तरीका है, लूप से वैल्यूज को एक्सेस करने का तरीका है और ये मेरे कर्सर लूप का आउटपुट यहाँ पर आ गया। सिंपली सारे के सारे नाम जो टेबल के थे वो यहाँ प्रिंट हो गए। तो यहाँ पर हमने छोटे से इस वीडियो के माध्यम से केवल ये समझने की कोशिश की कि मेरे कर्सर वाले loops किस तरीके से रन होते हैं, किस तरीके से काम करते हैं। सो दोस्तों, अगर एक छोटा सा एग्जाम्पल, छोटी सी मेरी मुहिम आपको अच्छी लगी हो, आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा मेरे उन भाइयों के लिए जो loops को लेके घबरा जाते हैं, जो loops को लेकर के परेशान हो जाते हैं या अपने कंसेप्ट को क्लियर करना चाहते हैं। साथ में दोस्तों कमेंट करके अपनी रिक्वायरमेंट, अपने सजेशंस अपने इस भाई तक इसी तरीके से पहुंचाते रहिएगा, सो that मैं आपके लिए इस तरीके की वीडियोस बनाता रहूं। और दोस्तों मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे मोटिवेट करने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। साथ में जितना भी कोड हमने अपनी लैब में देखा है इसके लिए कभी परेशान नहीं होना है, अभी नहीं कभी नहीं। क्यों? क्योंकि आपके भाई का एक ब्लॉग है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और जो यहाँ ब्लिंक भी कर रहा है उस पर सिंपली आप जा कर के कोई भी लैब का कोड इजीली देख सकते हो, यूज़ कर सकते हो। और कभी टाइम मिले तो आपके भाई का एक ब्लॉग यूट्यूब चैनल भी है, उस पर विजिट कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने विजिट किया है, आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा। फिर से मुलाकात होगी एक नए कंसेप्ट के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों thank you so much.